नमस्कार बच्चों, स्वागत है सभी लोगों का India's largest learning platform Unacademy और Unacademy के द्वारा प्रेजेंटेड अभियान यूट्यूब चैनल जो MPPSC के लिए एकदम सॉलिड तैयारी आपके लिए लाया है। सभी educator की सारी क्लासेस आप अटेंड करें ताकि एक कंप्लीट प्रिपरेशन आपकी हो पाए। यहाँ पर हम जो पढ़ रहे हैं सुबह आठ बजे, ये यूनिट नंबर तीन है जो कि चार पाँच दिन में आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो रेगुलर अटेंड करते रहें क्लास को, रेगुलर क्लास में बने हुए रहें ताकि कंप्लीट आपकी प्रिपरेशन हो पाए, कंप्लीट आपका यूनिट नंबर तीन जो है वो हो जाए। आज हम madhya pradesh का पर्यावरण और वन के बारे में चर्चा करने वाले हैं और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात आप सभी बच्चों के लिए कि 20% का डिस्काउंट मिल रहा है तीन दिन, 28 अप्रैल, 28 अप्रैल से लगाकर, सॉरी 25 अप्रैल से लगाकर 28 अप्रैल तक ये ऑफर है। तीन दिन, चार दिन का ऑफर है जिसमें से एक दिन चला गया, तीन दिन बचे। SJLIVE कोड का यूज करके 20% का डिस्काउंट लें आप। यहाँ पर सारी बेचेस और प्राइस के हिसाब से कितना बेनिफिट मिल रहा है ये आपको बताया हुआ है। Unacademy पे प्लस Subscription लेते हैं आप, इंडिविजुअल बेच भी ले सकते हैं। नहीं सर मुझे तो सिर्फ पटवारी की तैयारी करनी है, तो पटवारी की बेच ले लो भैया, कोई बात नहीं। जेल प्रहरी की तैयारी, तो जो बेच की तैयारी आपको करनी है जिस परीक्षा की, वो बेच ले लो मिनिमम चार्जेस में। जैसे एमपी पटवारी की बेच मात्र आपको चौबीस सौ रुपए में मिल रही है छह महीने की, और एक साल की जो बेच है वो भी आपको तीन हजार रुपए में मिल रही। कंप्लीट प्रिपरेशन होगा और इस पे भी आपको बीस प्रतिशत डिस्काउंट के बाद चीजें मिल रही है। बीस प्रतिशत डिस्काउंट के लिए Unacademy पे आप SJLIVE कोड का यूज करो, कंप्लीट प्रिपरेशन को आपको करो, ठीक है। Sanmati Jain के नाम से मुझे फॉलो कर लेना Unacademy ऐप पर। याद रखिएगा पिछले दो साल तीन साल से मैं Unacademy के इस platform पर आपको पढ़ा रहा हूं और यहां पर कंप्लीट MPPSC, CSET, पटवारी, टेट सभी क्लासेस ली है। रेगुलर क्लास में रहें, रेगुलर जो क्लास का टाइमिंग है वो आपका यहां पर दिया हुआ है मैंने, ठीक है। Special Class जो है रेगुलर दस बजे होती है mp gk की। सबसे पहली चीज और सबसे पहला प्रश्न आपके सामने आता है, madhya pradesh भारत का कौन सा राज्य है जिसमें सबसे ज्यादा वन आच्छादित है, यानी कि वो कौन सा राज्य है जो सबसे ज्यादा वनों से घिरा हुआ है, भारत का वो कौन सा राज्य है? तो यहां सोचने वाली बात है क्या? नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। यहां सोचने वाली कोई बात ही नहीं है कि भारत का वो कौन सा राज्य है जो सबसे ज्यादा वनों से घिरा हुआ है। सबसे ज्यादा वनों से घिरा हुआ जो राज्य है भारत का वो कौन सा है? madhya pradesh है। बिना सोचे समझे आपको उत्तर देना है क्योंकि सब जानते हैं।
कि इसका उत्तर क्या है। क्लियर, समझ में आ रहा सबको? अब यहां पर बात यह नहीं आती है कि हम उत्तर सही दे रहे हैं, बात यह आती है कि कितना एरिया है। याद रखिएगा, वन प्रतिशतता की दृष्टि से सबसे ज्यादा वन आच्छादित केंद्र केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार है। याद रखिएगा, अगर टोटल एरिया के हिसाब से पूछा जाए, एरिया के हिसाब से पूछा जाए तो कौन सा राज्य है सबसे ज्यादा वनों से घिरा हुआ राज्य है हमारा madhya pradesh. कितना एरिया है टोटल? टोटल सतहत्तर हजार चार सौ बयासी वर्ग किलोमीटर। कितना? सतहत्तर हजार चार सौ बयासी वर्ग किलोमीटर टोटल एरिया वन का है madhya pradesh का। दूसरी चीज आपके सामने प्रतिशतता के हिसाब से अगर पूछे, याद रखिएगा, अगर प्रतिशत के हिसाब से पूछे तो madhya pradesh नहीं, यूनियन टेरिटरी जिसका नाम है अंडमान एंड निकोबार, ठीक है, अंडमान और निकोबार जो यूनियन टेरिटरी है, प्रतिशतता के हिसाब से सबसे ज्यादा वन आच्छादित केंद्र शासित प्रदेश है अंडमान एंड निकोबार। याद रखिएगा, पूरा दिमाग में बिठा लेना। वनों का विस्तार सबसे ज्यादा पाया जाता है madhya pradesh का। अब यहां पर बात यह आती है कि ठीक है madhya pradesh पूछ लिया, अगर आपसे यह पूछा जाए कि एरिया के हिसाब से दूसरा राज्य कौन सा है जो सबसे ज्यादा वनों से घिरा हुआ है, तो दूसरे राज्य में लगाइएगा बेटा अरुणाचल प्रदेश। तीसरा पूछ ले तो कौन सा है, अब तो छत्तीसगढ़ है, एमपी नंबर वन पर है। दूसरा कौन सा है, अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश। और तीसरा कौन सा है, सीजी। सीजी का मतलब समझ रहे हैं, छत्तीसगढ़ है। याद रखिएगा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ है। अब केंद्र शासित प्रदेश में अगर बात करें, प्रतिशतता के हिसाब से बात करें तो प्रतिशतता के हिसाब से अंडमान एंड निकोबार पहले नंबर पर है, तो दूसरा भी पता होना चाहिए और तीसरा भी पता होना चाहिए। अगर तीसरे की बात करें प्रतिशतता के हिसाब से तो तीसरा कौन सा है, सिक्किम है। याद रखिएगा, तीसरा कौन, दूसरा कौन सा है, सिक्किम है, और तीसरा कौन सा है, मणिपुर है। यहां पर आपको चीजें बहुत एलेबोरेट, मणिपुर एलेबोरेट करके पढ़ना पड़ेगी। चीजें एक चीज या एक क्वेश्चन पे ठहर जाएं ये हमारी फितरत में नहीं आना चाहिए, क्योंकि एक क्वेश्चन पे नहीं ठहरना है हमको। उस क्वेश्चन से रिलेटेड जितनी चीजें दिमाग में आ सकती है वही चीजें महत्वपूर्ण होती है परीक्षा के लिए, याद रखिएगा। तो madhya pradesh क्षेत्रफल के हिसाब से, एरिया के हिसाब से सबसे ज्यादा वनों से घिरा हुआ राज्य है, पहले नंबर पे भारत का, दूसरे नंबर पर आता है अरुणाचल प्रदेश और तीसरे नंबर पर आता है छत्तीसगढ़। अगर प्रतिशतता के हिसाब से सबसे ज्यादा वनों से घिरा हुआ क्षेत्र अगर बात करें तो कौन सा है, प्रतिशतता के हिसाब से सबसे ज्यादा प्रतिशत है अंडमान निकोबार केंद्र शासित प्रदेश, सिक्किम दूसरे नंबर पर और मणिपुर तीसरे नंबर पर। मुझे लगता है कि इस प्रश्न में आपका कहीं से कहीं तक कोई भी डाउट बचा नहीं होगा कि सर ये आपने नहीं बताया।
चलिए सातवें, यहां पर madhya pradesh में पाए जाने वाले वन को कितने आधार पर वर्गीकृत किया गया है? madhya pradesh में जो पाए जाने वाले वन है उनको कितने आधार पर वर्गीकृत किया गया, कितने आधार पर वर्गीकृत किया? देखिए मेन जो आधार है ना वर्गीकरण का, वो आधार है चार, ठीक है। कौन कौन सा? सबसे पहले नंबर का ध्यान से समझना और डिटेल भी बताऊंगा। जलवायु के आधार पर पहली चीज, किसके आधार पर? जलवायु के आधार पर। ध्यान से समझना, जो वन को वर्गीकृत किया है वो जलवायु के आधार पर किया है, प्रादेशिक आधार पर। दूसरा आपका आता है कौन सा? प्रादेशिक आधार, ठीक है। तीसरे नंबर पर दूसरा प्रादेशिक आधार है, याद करने करते जाना। तीसरा है प्रजाति के आधार पर, प्रजाति के आधार पर। और चौथा है प्रशासनिक आधार पर। चौथा क्या है आपका? प्रशासनिक आधार पर, प्रशासनिक आधार पर। क्लियर? तो madhya pradesh के जो वन है उन वनों को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, चार आधार दिए गए हैं। इन आधार पर इन वनों को क्या किया गया है? क्लासिफाई किया गया है। पहला आधार कौन सा हुआ? सबसे पहला, देखो सिर्फ पढ़ना और टिक करके आगे बढ़ना हमारा उद्देश्य नहीं है। हमारा उद्देश्य क्या है कि जो पढ़ रहे हैं वो एकदम से पक्का हो जाए, ठीक है। तो यहां पर आपके सामने आती है बात, पहला कौन सा? जलवायु। दूसरा कौन सा? प्रादेशिक, राज्य के आधार पर, है ना, प्रादेशिक। तीसरा कौन सा है? प्रजाति। और चौथा कौन सा है? प्रशासनिक। अब इसमें कौन कौन से वन आते हैं ये मैं डिटेल आपको बताऊंगा। जलवायु के आधार पर उष्णकटिबंधी पर्णपाती वन आ जाएंगे, उष्णकटिबंधी आर्द्र पर्णपाती वन आ जाएंगे, और उष्णकटिबंधी शुष्क पर्णपाती वन जो है वो जलवायु, जलवायु के आधार पर कितने टाइप के, तो उष्णकटिबंधी पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय शुष्क वन, आर्द्र पर्णपाती वन और उष्णकटिबंधी शुष्क पर्णपाती, आर्द्र, शुष्क और पर्णपाती। याद रखिएगा ये तीन प्रकार के वन हैं जो जलवायु के आधार पर पाए गए हैं madhya pradesh में। अब प्रादेशिक आधार पर विंध्य और कैमूर श्रेणी में वन पाए गए हैं। प्रादेशिक आधार मतलब समझ रहे हैं, क्षेत्र के आधार पर। प्रादेशिक आधार मतलब क्षेत्र के आधार पर madhya pradesh में जो वन है वो विंध्य कैमूर श्रेणी में स्थित है, ठीक है। कहां पर स्थित है? विंध्य कैमूर श्रेणी में भी स्थित है, सतपुड़ा मैकाल श्रेणी में स्थित है और मुरैना शिवपुरी पठार श्रेणी में स्थित है। याद रखिएगा ये तीन श्रेणियां हैं जो प्रादेशिक आधार पर है, याद रखिएगा। यहां पर जलवायु के आधार पर उष्णकटिबंधी पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधी आर्द्र पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधी शुष्क पर्णपाती वन, ये जलवायु के आधार पर वनों को कैटेगरी किया गया। दूसरी चीज प्रादेशिक आधार पर विंध्य और कैमूर की श्रेणी, सतपुड़ा मेकाल श्रेणी और तीसरा मुरैना शिवपुरी पठार श्रेणी। अब बात आती है प्रजाति के आधार पर साल के वन और सागौन के वन सबसे ज्यादा है madhya pradesh में, ये याद रखिएगा, ये वृक्ष सबसे ज्यादा है। और वनों में हर हर ये मान के चले नेशनल पार्क की बात कर लें, वन्य जीव अभ्यारण्य की बात कर लें, कहीं पर भी आप चले जाओ साल सागौन साल सागौन साल सागौन साल सागौन ही आपको मिलेंगे। तो यहां पर साल और सागौन में कैटेगरी करी हुई है प्रजाति के आधार पर, और प्रशासन के हिसाब से जो वन का आधार है, क्लासिफिकेशन है, उसमें मिश्रित वन पहली चीज, दूसरा है संरक्षित वन यानी कि रिजर्व फॉरेस्ट। याद रखना, संरक्षित मतलब रिजर्व्ड, आरक्षित मतलब रिजर्व्ड, और यहां पर अवर्गीकृत यानी कि अनक्लासिफाइड वन। ये चार प्रकार के वन जो है वो प्रादेश प्रशासनिक आधार पर है। तो यहां पर मुझे बताओ कि वनों का जो क्लासिफिकेशन है उस क्लासिफिकेशन में कोई डाउट है क्या इस प्रश्न में? अब इससे चाहे कुछ भी पूछ ले आपसे, आपसे प्रश्न बनना चाहिए। यहां पर सबसे मेन कैटेगरी वनों को क्लासिफिकेशन करने की है चार, ठीक है। उसके बाद एक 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 क्लासिफिकेशन या एक एक टाइप में कौन कौन क्या क्या आ रहा है, एकदम से दिमाग में पूरा क्लियर हो जाना चाहिए। क्या क्लियर हो गया? Good morning Preeti Tripathi ji, king Kaurav ji good morning, Sonal Agarwal ji good morning, Devanshi Thakur ji good morning, Mohit ji, सभी बच्चों को, वर्षा जी, सभी बच्चों का गुड मॉर्निंग पूरी एनर्जी और पूरे ऊर्जा के साथ। शाम को पांच बजे लेट्स क्रैक एमपी एग्जाम पर जो क्लास चल रही है वो UNIT-3 का रिवीजन चल रहा है, जहां पर हमने प्राचीन इतिहास से स्टार्ट किया है और अब, अब हम उसको ले जाएंगे धीरे धीरे कला और संस्कृति, उसके बाद मेडाइवल हिस्ट्री, उसके बाद मॉडर्न हिस्ट्री। तो पूरा UNIT-3 पांच बजे होता है लेट्स क्रैक एमपी एग्जाम पर, ध्यान रखिएगा, ठीक है। प्रजाति के आधार पर दो है बस, हाँ, साल और सागौन सबसे ज्यादा जो प्रजाति है ये साल के वन है, ये सागौन के वन है। क्लियर? चलो, madhya pradesh में जलवायु विविधता के आधार पर वनों को कितनी प्रजाति में विभाजित किया गया है? बहुत बढ़िया प्रश्न है, याद रखना। अगर अभी इससे पहले वाला प्रश्न आपने सही पढ़ा होता तो इसका उत्तर आप बहुत आराम से दे पाते हैं ना। बिल्कुल, जैव विविधता जलवायु के हिसाब से कितने आधार पर किया गया है, तो अभी हमने देखा तीन आधार दिए थे इसके। जलवायु के आधार पर वनों को वर्गीकृत किया गया है, वो कितने टाइप? वो तीन टाइप मैंने अभी बताया आप लोगों को, उष्णकटिबंधी शुष्क पर्णपाती, उष्णकटिबंधी आर्द्र पर्णपाती और उष्ण उष्णकटिबंधी कंटीले वन जो है उसमें आप कैटेगराइज जो है, जो है वो इसको कर देंगे। क्लियर? मैंने क्लियर कर दिया था।
निम्नलिखित वन समूह में madhya pradesh में सबसे ज्यादा वन आच्छादन कौन सा है? यानी कि सबसे ज्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव पार्ट्स की बात करें तो वन से घिरा हुआ सबसे ज्यादा जो पार्ट है madhya pradesh में वन का समूह है वो कौन सा है? उष्णकटिबंधीय शुष्क है, उष्णकटिबंधीय कटीला है, नम है, या फिर उष्णकटिबंधीय वर्षावन है। सबसे ज्यादा वन आच्छादन जो है madhya pradesh में वो किसका है? बहुत बढ़िया प्रश्न है ये। तो यहां पर सबसे पहला ही आपका उत्तर आएगा। क्यों? क्योंकि उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती जो है यानी कि ट्रॉपिकल ड्राई डिसीजुअस जो फॉरेस्ट है वो उसका प्रतिशत है 88.56%। कितना है? 88.56%। नोट कर लेना इसको, दिमाग में पढ़ लेना, क्योंकि तीन ही प्रकार के वन पाए जाते हैं madhya pradesh में। इसमें उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती 88.56% है, उसके बाद 8.97 आर्द्र पर्णपाती है और कंटीले वन जो है वो 2.38% है। क्लियर? टोटल अगर कैटेगरी की बात करें तो तीन कैटेगरी और तीनों कैटेगरी में सबसे ज्यादा जो वनों का क्षेत्रफल है वो उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन है। चलो, madhya pradesh के किस क्षेत्र में सबसे ज्यादा वनों का सर्वाधिक विस्तार पाया जाता है? किस क्षेत्र में सबसे ज्यादा वनों का विस्तार पाया जाता है? अभी बात करी हमने, देखो पूरा क्लासिफिकेशन पे ही चल रहा है। अगर पहला प्रश्न आपका क्लासिफिकेशन का क्लियर हो तो आप सब चीजों को समझ पाएंगे। हमने जलवायु देखा है ना, हमने प्रजाति देखा, तो जलवायु के आधार पर सबसे ज्यादा वन कौन सा प्रकार का है वो प्रतिशत लिख लिया हमने, उष्ण शुष्क पर्णपाती वन हो गया। और दूसरा प्रश्न जो यहां बन रहा है वो ये है कि madhya pradesh में किस क्षेत्र में सबसे ज्यादा, एरिया के हिसाब से, क्षेत्र के हिसाब से जो बात करी है वहां पर सबसे ज्यादा किस किस एरिया में सबसे ज्यादा वन है। प्रश्न समझ में आना चाहिए एक्चुअल में, विंध्य कैमूर, सतपुड़ा, मुरैना या फिर भांडेर पठारी क्षेत्र। तो यहां पर आपका आंसर आएगा सबसे ज्यादा सतपुड़ा मैकाल श्रेणी में वन पाए जाते हैं। सबसे ज्यादा जो वन है वो कहां पर पाए जाते हैं? सतपुड़ा मैकाल श्रेणी में पाए जाते हैं। नोट कर लेना इसको, दिमाग में बिठा लेना। क्यों? उष्णकटिबंधीय आर्द्र जो पतझड़ वन है वो शुष्क पतझड़ वन पाए जाते हैं उत्तरी सीमांत में, मैकाल श्रेणी के दक्षिण में ये पाए जाते हैं। अब madhya pradesh में सोनघाटी का जो दक्षिण एरिया है उसमें स्थित है सतपुड़ा मैकाल श्रेणी, ठीक है। उसके अंतर्गत सबसे ज्यादा जो वनों का विस्तार हुआ है वो इसी पर्टिकुलर एरिया में हुआ है। I think, मुझे लगता है कि यह प्रश्न आपको एकदम क्लियर हो गया होगा। अब madhya pradesh में विंध्य कैमूर श्रेणी में विरल वन और मुरैना शिवपुर पठार श्रेणी में उष्णकटिबंधीय कंटीले वन का विस्तार पाया जाता है। चलिए कितने प्रतिशत भूभाग पर साल यानी कि सोरिया रोबस्टा बोला जाता है, यह वनों का विस्तार है। madhya pradesh में कितने प्रतिशत क्षेत्र पर किसका विस्तार है? साल सोरिया रोबस्टा वनों का विस्तार है। टोटल आपको बताना है यहां पर, जल्दी से बताओ कितने प्रतिशत एरिया पर, कितने प्रतिशत एरिया पर यह वनों का विस्तार पाया गया। जय हिंद मनोज जी, स्वागत है। क्लियर है, समझ में आ गया, कोई डाउट तो नहीं है यहां पर? 4.15%, कितना? 4.15%, नोट कर लेना। अब ये जो वन है पूर्वी दक्षिण भाग जो मंडला, डिंडोरी, सीधी, सिंगरौली यहां पाए जाते हैं और पूरे देश में कुल साल वन का 50% जो हिस्सा है वो madhya pradesh में। याद रखिएगा कुल वन क्षेत्र का 50%, देश की बात करी भारत का 50% है। चलो प्रजाति के आधार पर madhya pradesh के वनों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? अब क्लियर हो गया ना आपको, जलवायु के आधार पर, प्रजाति के आधार पर, प्रशासनिक इकाई के आधार पर, याद रखना, और प्रादेशिक आधार पर। ये तीनों चारों चीजों में ही प्रश्न आपके सारे घूमते रहेंगे, बस प्रश्न क्लियर होना चाहिए कि ये पूछ क्या रहा है। याद रखिएगा वनों को प्रजाति के आधार पर मेन रूप से वनों को कितने प्रकार में बांटा गया है, प्रजाति के आधार पर, कितने, किस आधार पर? प्रजाति के आधार पर। देखिएगा तीन यहां पर लिखेंगे, वैसे दो लिखा था ना जी। प्रजाति के आधार पर, प्रजाति के आधार पर देखें तो साल, सागौन, मिश्रित पर्णपाती वन के रूप में इसे डिवाइड किया गया है। तो तीन पार्ट में यहां पर इसको प्रजाति के आधार पर डिवाइड किया। देखो <clears throat> सागौन के वन 19.36, साल के वन 3932, मिश्रित 55, रिक्त 16,000 और कुल अगर बात करें तो ये चौरानवे हजार छह सौ अंठानवे है। तो यहां पर अगर देखें तो प्रतिशतता के आधार पर और क्षेत्रफल के आधार पर भी सबसे ज्यादा जो वनों की संख्या है वो किसकी है? सागौन की है। ध्यान रखिएगा सबसे ज्यादा कौन से वन पाए गए हैं madhya pradesh में, तो सागौन है पहले नंबर पर, और दूसरे नंबर की अगर बात करें हम यहां पर तो क्या आ गया? साल आ गया। I think मुझे लगता है कि यहां पर यह आपका मुगालता दूर हो गया होगा। क्लियर? चलिए, madhya pradesh में कितने प्रतिशत भूभाग पर सागौन यानी कि टेक्टोना ग्रेंडिस वन का विस्तार पाया जाता है? टेक्टोना ग्रेंडिस भूभाग पर सागौन कितने प्रतिशत भूभाग पर madhya pradesh में क्या पाया जाता है? टेक्टोना ग्रेंडिस सागौन, D is the right answer. 19.36% पर यह टेक्टोना ग्रेंडिस वनों का ज्यादातर विस्तार जो है वो पाया गया। अगर इसमें जिले की बात करें, होशंगाबाद जिसका नाम चेंज हो गया नर्मदापुरम, बैतूल, छिंदवाड़ा, दमोह, इन सभी जिलों के कुल वन क्षेत्र के 19.36% भूभाग पर ये टोटल वन पाए जाते हैं, याद रखिएगा। चलो, ये बहुत जोरदार क्वेश्चन है, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसे ध्यानपूर्वक देखिएगा क्योंकि यहां पर एक क्वेश्चन नहीं कंप्लीट होगा, यहां चार क्वेश्चन कंप्लीट हो रहे हैं। सागौन के वन और कौन सा जिला, सागौन के वन, साल के वन, मिश्रित वन और कंटीले वन, ये चार प्रकार के वन दिए हुए हैं। कौन से जिले में विस्तारित हैं ये आपको डिटेल के साथ आंसर जो है वो बताना है। याद रखना, सागौन के वन अभी बात करी है मैंने, होशंगाबाद, बैतूल और छिंदवाड़ा। तो आंख बंद करके इसको क्या लगा ले बेटा, आंख बंद करके इसको क्या लगा ले, सी लगा ले, ठीक है। उसके बाद साल के वन, सीधी, उमरिया और मंडला, याद रखना। तो यहां पर क्या लगा ले, डी लगा ले। मिश्रित वन सबसे ज्यादा भोपाल, जबलपुर और सागर। कहां है ये? भोपाल, जबलपुर और सागर, तो ये हो जाएगा आपका बी। अब बचा कंटीले वन, तो वो कहां पर है, ए में, याद रखना। कंटीले वन कहां है, यहां पर है, ठीक है। मिश्रित वन कहां है, भोपाल में है। उसके बाद सागौन के वन कहां है बेटा, सागौन के वन होशंगाबाद और इसमें है। साल के वन कहां है, इधर से चले जाओ, ठीक है, सॉरी साल के वन कहां है, ये ये डी डी। क्लियर, समझ में आ गया, क्लियर हो गया, कोई डाउट तो नहीं है। सीडीबीए कहां आ रहा है, सीडीबीए जो आपका आ रहा है बी ऑप्शन में आ रहा है, तो आपका उत्तर जो है वो बी हो जाएगा। ये प्रश्न के उत्तर पे तो जाना ही नहीं पड़ेगा, खेल पूरा क्वेश्चन में ही खेलो, खेल जितना खेल सकते हो क्वेश्चन में खेलो। जहां पर जब क्वेश्चन में कुछ क्लियर नहीं हो तब जाके खेल कहां खेलना है हमको, उसके बाद खेल खेलना है हमें ऑप्शन के साथ में, ध्यान रखिएगा। चलो अगला प्रश्न बताऊं उससे पहले MPPSC ने आइकॉनिक Subscription को इंट्रोड्यूस किया है, जिसपे one to one live mentorship आपको मिलेगी। आप कोई भी Unacademy पे Subscription लेते हैं आपको SJLIVE कोड का यूज करना है। अभी 20% का ऑफर चल रहा है, इस ऑफर को अवेल करना है, याद रखिएगा। और MPPSC इन व्यापम में प्लस Subscription लेते हैं, Unlimited Access के साथ सारी चीजें आपको मिलेगी, स्ट्रक्चर्ड पेडागोजी favourite educator के साथ आप पढ़ेंगे। तो देर नहीं करें, Subscription ले लें, अभी ऑफर चल रहा है। madhya pradesh में ज्यादातर साल और सागौन के पेड़ हैं, इन पेड़ों में से कौन सी निकटता निकटतम विशेषताएं हैं? बहुत अच्छा प्रश्न है। देखो साल और सागौन के पेड़ सबसे ज्यादा है madhya pradesh में, यह कोई सोचने वाली बात नहीं है, ना ही विचारणीय बात है, ना ही कोई लॉजिक आपको लगाना है। हां सच है कि सबसे ज्यादा सागौन के वन है, दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा साल के वृक्ष पाए जाते हैं madhya pradesh में, नो डाउट, इसमें कोई शंका वाली बात ही आपकी नहीं आती है, ठीक है। बट बात क्या आ रही है, प्रश्न क्या पूछ रहे हैं कि यार इनमें एक प्रकार की विशेषता है, वो क्या है?
इनके बड़े पत्ते, इनके जो पत्ते हैं ना वो व्यापक होते हैं। क्या होते हैं इनके पत्ते? इनके पत्ते बहुत ज्यादा व्यापक होते हैं। एकदम निकट विशेषता की बात करें तो इनके जो पत्ते हैं ना वो बड़े होते हैं, व्यापक रूप को धारण किए हुए होते हैं। जैसे साल वृक्ष का विस्तार लाल पीली पत्ता क्षेत्र में और सागौन का विस्तार काली मिट्टी जो क्षेत्र है लाल पीली मिट्टी में है। और साल सागौन वृक्ष जो है वो अधिपादप होते हैं जिनमें लताएं ज्यादा पाई जाती है, इनके पत्ते व्यापक होते हैं। ठीक है, साल सागौन वृक्ष को उत्काल इमारती लकड़ी प्रदान करने वाले वृक्ष के रूप में जाना जाता है। तो प्रश्न में तो एक समानता दी है, हमने बहुत सारी समानता निकाल ली। अब मिट्टी तो अलग-अलग है इनकी, पर इनमें लताएं पाई जाती है, याद रखिएगा। और इसी के साथ अगर देखें तो साल सागौन के वृक्ष जो है वो इमारती लकड़ी प्रदान करते हैं। और साल सागौन वृक्ष madhya pradesh के सभी राष्ट्रीय उद्यान, जितने भी नेशनल पार्क हैं madhya pradesh के, वहां सभी जगह पे ये पाए जाते हैं और मुख्य रूप से पर्णपाती वनों के रूप में ये पाए जाते हैं। चलिए, madhya pradesh में उत्कृष्ट जो सागौन वृक्ष है उनका जंगल कहां पाया जाता है? madhya pradesh में उत्कृष्ट जो सागौन वन है उनका जंगल कहां पर पाया जाता है? संजय अभ्यारण्य में, सतपुड़ा अभ्यारण्य में, कान्हा अभ्यारण्य में या फिर रातापानी? क्या बोला? उत्कृष्ट सागौन वृक्ष का जंगल कहां पर पाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 16 है आपके सामने यहां पर। तो अगर बात करें हम यहां पर तो जो रातापानी बाघ अभ्यारण्य है ना जी वाला, वहां पर पाया जाता है। सबसे पहली चीज ध्यान से समझिएगा। अब एक और चीज देखें यहां पर, रातापानी अभ्यारण्य ही हो रहा है ना, हाँ, सोलहवें नंबर का <coughs> क्वेश्चन, इसकी डिटेल देखें। सतपुड़ा, नर्मदा और सोन घाटी क्षेत्र जो है उसके अंतर्गत रायसेन जिले का, अब यहां यह भी क्लियर होना चाहिए कि रातापानी अभ्यारण्य कहां पर है। ठीक है, तो सबसे पहला जो जैव विविध जैव विविधता आरक्षण क्षेत्र है वो भी यही अभ्यारण्य है। सबसे ऐसा वो अभ्यारण्य जो जिसे टाइगर रिजर्व में सम्मिलित किया गया वो भी रातापानी है। ये एक और प्रश्न बना था, कल मैंने करवाया था। और हाँ, नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व जो है उसके बारे में अभी और क्वेश्चन बचे हुए हैं जिसकी क्लास हम कल या परसों में लेंगे। बाकी ये क्लास आठ बजे रोज चल रही है, अभी इस महीने पूरा चलेगी, उसके बाद पूरा टाइम टेबल और शेड्यूल में आप लोगों को शेयर कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पर, तो घबराएं नहीं बिल्कुल किसी भी प्रकार से। अब यहां पर madhya pradesh में सतपुड़ा और नर्मदा सोन घाटी क्षेत्र के अंतर्गत जो रायसेन जिला है वहां पर रातापानी अभ्यारण्य और होशंगाबाद जिले का जो बोरी अभ्यारण्य है उसमें उत्कृष्ट सागौन जो है उस वृक्षों का जंगल पाया जाता है। दो जगह है, ध्यान रखना। सबसे पहला रायसेन जिले में रातापानी अभ्यारण्य और होशंगाबाद जिले में बोरी अभ्यारण्य। यहां दोनों जगह उत्कृष्ट सागौन के वृक्ष का जंगल है, याद रखिएगा। इसके अलावा सीधी जिला है, उसमें भी जो संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान है, डुबरी अभ्यारण्य है, बगदरा अभ्यारण्य है, उसमें साल वृक्ष का जंगल पाया जाता। तो प्रश्न अगर सागौन का बन रहा है तो किसी भी रूप में यह मान के चलें कि प्रश्न साल का भी बन सकता है। तो यहां सागौन का जो वृक्ष है, उत्कृष्ट सागौन का जंगल है, वो दो जगह है मेन रूप से। सबसे पहला रायसेन रातापानी अभ्यारण्य, दूसरा होशंगाबाद में बोरी अभ्यारण्य। क्लियर हो गया। अब साल के वन की बात करें, जंगल की बात करें, तो ये सीधी जिले में क्या-क्या बताया, जो संजय गांधी अभ्यारण्य है, राष्ट्रीय पार्क है, उसमें डुबरी अभ्यारण्य और बगदरा अभ्यारण्य। madhya pradesh में सागौन वन मुख्य रूप से मध्य और पूर्वी सतपुड़ा श्रेणी है, उसमें पूरा विस्तारित है और सागो, सागर दमोह पठारी के क्षेत्र में भी उत्कृष्ट है। यह चीज आपको याद होनी चाहिए। जय हो मनोज गौड़ जी। क्लास अटक रही है वो आपके लिए हो सकता है कहीं अटक रही हो, हो सकता है आपके इंटरनेट में ऐसी कोई समस्या आ रही हो, बट यहां पर बिल्कुल सही चल रही है क्योंकि क्लास मेरे सामने चल रही है, मैं आपके कमेंट पढ़ पा रहा हूं, तो उसमें कोई डाउट वाली बात ही नहीं है कि कहीं कुछ दिक्कत आ रही होगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है आपके लिए, कुल वन क्षेत्र के कितने प्रतिशत भाग पर, कुल वन क्षेत्र का जो कितना प्रतिशत भाग है उस पर संरक्षित वन का विस्तार जो है वो पाया जाता है। 32.84, 65.36, 53.47, 42.49। बहुत अच्छा प्रश्न है। madhya pradesh में कुल वन क्षेत्र के कितने प्रतिशत भाग पर संरक्षित वनों का विस्तार पाया जाता है? संरक्षित वनों का विस्तार पाया जाता है कुल कितने प्रतिशत भाग पर? संरक्षित मतलब समझ रहे हैं आप, संरक्षित मतलब प्रोटेक्टेड, याद रखना। देखो कौन कौन से वन होते हैं, आरक्षित होते हैं, रिजर्व्ड फॉरेस्ट होते हैं, संरक्षित यानी कि प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट होते हैं, अलग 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 जो अन अनरिजर्व्ड फॉरेस्ट फॉरेस्ट भी होते हैं, अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट भी होते हैं, सभी तरह से। तो कितने प्रतिशत भाग पर यहां पर जो है पूरी तरह से प्रोटेस्टेड यानी कि प्रोटेक्टेड जो फॉरेस्ट है वो पाए जाते हैं। तो 32 पॉइंट यानी कि अगर बात करें हम 32.84% भाग पर प्रोटेक्टेड जो फॉरेस्ट है वो पाए जाते हैं। अगर ओवरऑल एरिया देखा जाए इकतीस हजार अंठानवे, कितना है, इकतीस हजार अंठानवे वर्ग किलोमीटर है ना, लगभग ये मान के चले कि एक तिहाई, एक तिहाई भाग पर प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट जो है वो पाया जाता है। अब पूरे राज्य के कुल वन क्षेत्र का 32.84% होता है। कितना? आठ चार प्रतिशत, बत्तीस, thirty two point eight four percent total होता है। और अगर बात करें प्रोटेक्ट, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट किसे कहा जाता है, संरक्षित वन आखिर कहा किसे जाता है, तो संरक्षित वन आपके दिमाग में पिक्चर क्लियर होना चाहिए कि संरक्षित वन उन वनों को कहा जाता है जिनमें राज्य सरकार का स्वामित्व होता है और नियंत्रण होता है। याद रखिएगा किसका होता है, जो राज्य सरकार है उस राज्य सरकार का नियंत्रण होता है, पूरा कंट्रोलिंग किसका होता है, राज्य सरकार का होता है, पूरा कंट्रोलिंग और पूरा मालिकाना जो हक है वो राज्य सरकार का होता है। लेकिन स्थानीय लोगों को ध्यान से समझना, बात यहीं पे बिखर जाती है। जो स्थानीय लोग हैं उन स्थानीय लोगों को अगर ईंधन चाहिए होता है, ईंधन के लिए लकड़ी एकत्र करने और उनके जो गाय भैंस बैल बकरी जो मवेशी है उन मवेशियों को चराने की अनुमति प्राप्त होती है। पहली चीज ध्यान में रखना, प्रोटेक्टेड पूरा मालिकाना हक राज्य सरकार का होता है, कंट्रोलिंग पूरी राज्य सरकार की होती है, लेकिन क्या होता है कि वहां के जो स्थानीय लोग हैं आसपास के, उनको ईंधन मिल जाता है, वहां से ला सकते हैं, अपने गाय भैंस बैल बकरियों को वो वहां पर चराने जा सकते हैं, मवेशियों को चराने वाला जो काम है वो भी वहीं पे हो सकता है। अब बात आती है कि फिर ऐसा कौन सा क्षेत्र है, ऐसा कौन से वन होते हैं जहां ये सब एकदम प्रतिबंधित होता है, तो वो फॉरेस्ट होते हैं रिजर्व फॉरेस्ट। कौन से होते हैं? रिजर्व फॉरेस्ट, यानी कि आरक्षित जिसको हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आरक्षित में ये सब चीजें प्रतिबंधित होती है, एकदम निषेध, आम आदमी का जाना एकदम से निषेध। याद हो गया, समझ में आ गया। अब आता है ना प्रश्न अगला, ये madhya pradesh में आरक्षित वनों का जो विस्तार है वो कितने क्षेत्र में पाया जाता है? आरक्षित वनों का विस्तार madhya pradesh में कितने क्षेत्र में, हैंग हो गया थोड़ा सा, एक सेकंड रुकिएगा। आरक्षित वनों का क्षेत्र madhya pradesh में कितने प्रतिशत भाग पर पाया जाता है? बहुत बढ़िया, आरक्षित बोला है, है ना, रिजर्व्ड फॉरेस्ट बोला है, और जैसे ही रिजर्व्ड का नाम आया आपके दिमाग में चीज आ जानी चाहिए, अच्छा यहां तो कोई नहीं जा सकता, यहां पर कोई नहीं जा सकता, यहां कोई नहीं जा सकता। राज्य सरकार का मालिकाना हक होता है, नियंत्रण होता है, पर जा सकते हैं स्थानीय लोग वहां पर, गाय बैल बकरी जा सकते हैं, वो क्या होता है? प्रोटेक्टेड होता है। और आरक्षित वनों का अगर कुल क्षेत्र की बात करें तो यह है दो तिहाई क्षेत्र में। कितना तिहाई में?
दो तिहाई जो पार्ट है उस पार्ट में टोटल आरक्षित वन है, यानी कि रिजर्व्ड फॉरेस्ट पाया जाता है madhya pradesh में। जो प्रतिशत के हिसाब से बात करें तो 65.36, ये 65.36 बोलेंगे ना, हाँ प्रतिशत में अगर बोले तो पैंसठ प्रतिशत, और टोटल संख्या में एरिया अगर निकाले तो इकसठ हजार आठ सौ छियासी, ये 61,886 स्क्वायर किलोमीटर टोटल एरिया जो है प्रोटेक्टेड नहीं रिजर्व्ड फॉरेस्ट के अंतर्गत आता है। जो प्रतिशत की बात करें तो पैंसठ प्रतिशत है। जी हां, बोला तो था कामिनी जी शादी है, अच्छा राहुल जी शादी थी, बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं, आपकी है और बताएं भी नहीं, अरे क्या बात कर दी, राहुल जी की शादी हो गई, बहुत बढ़िया, बधाई हो बहुत बहुत, ठीक है। चलो आ, शायद किसी की और घर पे किसी और की शादी थी, राहुल जी की नहीं थी मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि इनकी होती तो बिल्कुल सभी को, जितनी भी अपनी टीम है उस टीम को वो बुलाते जरूर, बिल्कुल। चलिए बढ़े आगे की तरफ। अब यहां पर बात है कि आरक्षित क्षेत्र किसे कहा जाता है। पूरी तरह से जो राज्य सरकार है, राज्य सरकार, इस राज्य सरकार का पूरा पूरा नियंत्रण होता है, कोई नहीं जा सकता वहां पर। याद रखना, उपयोग अधिकार आम नागरिक को प्राप्त नहीं है, यहां पर पूरी तरह से राज्य सरकार के नियंत्रण में आता है, नोट कर लेना। अब सबसे ज्यादा आरक्षित क्षेत्र का जो वन है वो कौन से जिले में है? खंडवा वन व्रत में आता है, और सबसे कम छतरपुर। ये एक एक दो प्रश्न बनते हैं, याद रखिएगा। अगर रिजर्व की बात करें, अगर हम आरक्षित की बात करें तो एक क्वेश्चन यहां पर आपके सामने बन के आता है, सबसे ज्यादा रिजर्व फॉरेस्ट कहां है? सबसे ज्यादा रिजर्व फॉरेस्ट है भैया खंडवा में। सबसे कम कहां है? तो नोट कर लेना, फिट कर लेना, छतरपुर में है। सबसे कम छतरपुर जिले में, सबसे ज्यादा खंडवा जिले में। नोट करो, फिट करो दिमाग में, लाइक और शेयर ज्यादा से ज्यादा कर दो। आठ बजे जो क्लास चल रही है यूनिट नंबर तीन की चल रही है, पांच बजे जो क्लास चल रही है यूनिट नंबर दो की चल रही है, और पटवारी की जो क्लास चल रही है वो रात में आठ बजे चल रही है। मैथ्स पढ़ रहे हैं और आज पटवारी में मैथ्स में जो प्रश्न पुराने पूछे गए हैं उनकी हम चर्चा करेंगे। madhya pradesh के कुल वन क्षेत्र में कितने प्रतिशत भाग पर अवर्गीकृत, देखो दो चीजें देख ली हमने, बत्तीस दशमलव आठ चार, याद देखो कितना याद रह रहा है ये चीज देखो, ये क्या है, और 65.36, ये दो चीजें पढ़ी कि नहीं पढ़ी हमने। ये आपका क्या आ गया, प्रोटेक्ट प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट आ गया, और ये आपका रिजर्व फॉरेस्ट आ गया, ठीक है, madhya pradesh में। अब बात आती है अवर्गीकृत यानी कि अनक्लासिफाइड, अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट की बात करें तो कितने प्रतिशत भाग पर बिल्कुल कोई मतलब नहीं है, कोई भी जाओ कोई भी आओ, कुछ भी हो रहा हो, आग लगे, पानी आए, पानी में बह जाए, कोई भी मवेशी जा सकता है, कोई भी व्यक्ति जा सकता है, कोई भी चीज को वहां पर से लेकर आ सकता है। यहां पर अगर बात करें तो ये जो फॉरेस्ट है ये सबसे ज्यादा 1705 वर्ग किलोमीटर, जी हां, तो ये कितना है 1705 वर्ग किलोमीटर में टोटल फॉरेस्ट जो है वो पाए गए हैं अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट। और प्रतिशतता की बात करें तो 1.8%, ठीक है, 1.8% कितना, ये 1.8%। समझ में आया, क्लियर है? तो 65 हो गया और 32 हो गया, तीन ही है, आरक्षित, संरक्षित और अवर्गीकृत। क्लियर हो गया? ये 100% हुआ कि नहीं हुआ, जोड़ के देख लो इसको, ये 100% हुआ कि नहीं हुआ, ये जोड़ के देख लो। बिल्कुल 1.8, तो कितना फॉरेस्ट हो गया टोटल, 100% हो गया। समझ में आ गया? ये याद रखना, आपको याद रखने वाली चीज है, पर रटने की कोशिश मत करना, ठीक है। क्लास अच्छी लग रही है कि नहीं लग रही है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, एकदम से पता चल रहा है कि हम क्यों पढ़ रहे हैं, कहां काम आएगा, कौन से यूनिट से पढ़ रहे हैं और क्या पढ़ रहे हैं, ये एकदम से क्लियर है ना? क्योंकि एक्चुअल में पढ़ने का मन तभी लगता है जब हमारा पर्पस क्लियर होता है। बाकी तो MPPSC ने चिल्ला चिल्ला के बोला है, क्या बोला है कि मैं तेरे नसीब की बारिश नहीं जो तुझ पर बरस जाऊं, मुझे पाने के लिए तुझे अपनी तकदीर को बदलना होगा। ये किसने बोला है? MPPSC परीक्षा ने बोला है, उस पेपर ने बोला है कि तेरी लकीरों में नहीं लिखा हुआ हूं, उसको बदलना पड़ेगी तुझे, और कैसे बदलेगी? मेहनत से बदलेगी, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, madhya pradesh में सबसे पहले वन नीति कब लागू करी गई थी? madhya pradesh में सबसे पहले वन नीति जो है वो 1952 में, उन्नीस सौ बावन में लागू करी गई थी। याद रखिएगा, madhya pradesh में सुरक्षा प्रणाली बनाने के लिए, वन के विकास को बढ़ाने के लिए सबसे पहले वन नीति लाई गई थी उन्नीस सौ बावन में, याद रखिएगा। उसके बाद क्या हुआ, एक और तारीख याद होनी चाहिए आपको, वो तारीख क्या है? 4 अप्रैल 2005। इसमें क्या हुआ था? 4 अप्रैल 2005 को क्या हुआ था? इस जो वन नीति है, इस वन नीति को क्या किया गया था? संशोधित किया गया था। क्या किया था? संशोधित किया था। और क्यों किया था संशोधित? क्योंकि सर्वाधिक संवर्धित, इसको संशोधित और संवर्धित बढ़ाया था और नवीन नीति के रूप में लागू करी थी। तो दो प्रश्न बनते हैं। पहला प्रश्न बनता है कि पहली वन नीति कब आई थी madhya pradesh में, लागू करी गई थी तो 1952 में लागू करी गई थी। उसमें संशोधन करके नवीन वन नीति कब लाई गई? 4 अप्रैल 2005 को लाई गई थी। याद रखना, madhya pradesh भारत का ऐसा पहला राज्य है। सबसे पहली और महत्वपूर्ण बात क्या है, इंपॉर्टेंट अगर फैक्ट की बात करें तो इंपॉर्टेंट फैक्ट में क्या आता है, हमारा जो madhya pradesh है वो madhya pradesh भारत का पहला ऐसा राज्य है जिसने क्या किया भैया, madhya pradesh भारत का पहला ऐसा राज्य है जहां पर सबसे पहले 1860 में, पहला ऐसा राज्य है जहां पर सबसे पहले 1860 में क्या हुआ, वन विभाग की स्थापना करी गई। तो वन विभाग की स्थापना madhya pradesh में कब करी गई, 1860 में करी गई। ध्यान से समझना, 1860 में वन विभाग की स्थापना करी गई। तो madhya pradesh भारत का पहला ऐसा राज्य है जहां पर सबसे पहले वन विभाग की स्थापना करी गई और 1894 में ब्रिटिश कालीन वन नीति जो है वो लागू हुई थी। तो वैसे वन नीति की बात करें तो वन नीति कब लागू हुई थी madhya pradesh में? madhya pradesh ऐसा राज्य है भारत का जो ब्रिटिश काल में ही क्या हो गया, यहां पर वन विभाग डिपार्टमेंट जो है वो स्थापित हो गया था। उसके बाद पहली अगर ब्रिटिश वन नीति है तो वो लागू हुई थी, कब लागू हुई थी, 1894 में पहली ब्रिटिश वन नीति लागू हुई थी। तो अगर अठारह सौ चौरानवे आ जाए कि अंग्रेजों के समय से नीति लागू हुई थी वो कौन सी थी, तो स्वतंत्र भारत की अलग, ब्रिटिश काल की अलग, पर सबसे पहले वन विभाग स्थापित हुआ कौन से राज्य में हुआ, madhya pradesh में हुआ। नोट कर लेना, इसको दिमाग में बिठा लेना। चलिए अगला प्रश्न है, वन के प्रकार और इसका एरिया। एक सरसरी निगाह में एक आइडिया होना चाहिए आपको। मिश्रित वन, संरक्षित वन, अवर्गीकृत वन और आरक्षित वन। बहुत अच्छा प्रश्न है। मिश्रित वन, अवर्गीकृत वन, संरक्षित वन और आरक्षित वन। बहुत अच्छा बात बोली है यहां पर। तो यहां पर अगर देखें तो मिश्रित वन टोटल कितने हैं, 55। यहां पर बी आएगा। मिश्रित वन कितने हैं, 55 है, नोट कर लेना। संरक्षित वन का एरिया अभी बात करी हमने 31, तो संरक्षित वन कितने, 31098। प्रतिशतता की बात करें तो अलग-अलग प्रतिशत हमको मालूम है। ये है आपका 32%, ये आपका 1.8% और ये आपका 65%। ठीक है, आरक्षित वनों की अगर बात करें हम यहां पर तो आरक्षित वन है, और अगर बात करें अवर्गीकृत वनों की तो कितने हैं, 1705 है। ठीक है, तो यहां से आप लगा सकते हो, क्या लगा सकते हो, ये सी आएगा, ये डी आएगा और ये ए आएगा, B C D A, B C D A. जी हां, यहां पर ये डी ऑप्शन है।
क्लियर? कोई डाउट है यहां तक? बिल्कुल नहीं होना चाहिए जी। शाम की क्लास होती है let's crack MP exam YouTube channel पर, वहां पर प्राचीन भारत का इतिहास अभी इस चल रहा है, सिर्फ एमसीक्यूज और उसके साथ जो फैक्ट है वो बता रहा हूं। तो उसमें प्राचीन भारत करेंगे, कला संस्कृति की क्लास है आज, और उसके बाद आपका मेडाइवल हिस्ट्री आ जाएगा, उसके बाद आपका मॉडर्न हिस्ट्री आ जाएगा। तो दो तीन दिन में ये पूरा यूनिट नंबर टू कंप्लीट वहां करेंगे। बहुत छोटे रूप में हमने उसको लिया है, बट बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ हम कर रहे हैं वहां पर। संयुक्त वन प्रबंध समिति का गठन सबसे पहले कहां किया? madhya pradesh में संयुक्त वन प्रबंध समिति का गठन जो है वो सबसे पहले कब किया गया था? सबसे पहले कब किया गया था? बाईस अक्टूबर दो हज़ार एक। कब किया था? बाईस अक्टूबर सन दो हज़ार एक में किया गया था। क्या? प्रबंधन, संयुक्त वन प्रबंधन समिति का गठन किया था। इसमें क्या जितने भी कार्य होते हैं उनकी जग जन भागीदारी नियुक्त करी थी। देखो क्या होता है, स्थानीय जो लोग होते हैं उन लोगों के साथ मिलकर किसी चीज की रक्षा करना, किसी चीज को सुरक्षित रखना ज्यादा सही होता है, क्योंकि सबसे ज्यादा गड़बड़ी होती स्थानीय लोगों से पंगा लेने से। ठीक है, तो स्थानीय लोग ही को ही जिम्मेदारी दे दो कि भैया तेरे को अगर किसी से किसी चीज का खतरा हो तो उसी को बोल दो कि तेरी जिम्मेदारी है इसकी सुरक्षा करना, तो फिर खतरा भी टल जाएगा और सुरक्षा भी बढ़ जाएगी। समझ में आई चीज? अब इसके हिसाब से अगर बात करें तो तीन प्रकार की वन समितियों का गठन हुआ था संयुक्त वन प्रबंधन समिति में। तीन प्रकार की समितियां थी, वो कौन-कौन सी समितियां थी देखते हैं। ग्राम वन समिति, वन सुरक्षा समिति और इको विकास समिति। याद रखिएगा संयुक्त जो वन समिति है, संयुक्त वन समिति है ना, ये संयुक्त वन समिति में तीन प्रकार की समितियों को लिया गया था। सबसे पहले की बात करें तो ग्राम वन समिति, दूसरी की बात करें तो वन सुरक्षा समिति और तीसरी की बात करें तो इको विकास समिति। याद रखिएगा टोटल क्षेत्र की बात करें तो ये आपका आ जाएगा। क्लियर, समझ में आ गया? कोई डाउट है यहां तक? अब अठारह उन्नीस के अंतर्गत केंद्र सरकार द्वारा बकरलीप योजना के अंतर्गत madhya pradesh के किस जिले को सम्मिलित किया गया था? अब सबसे पहली चीज तो ये कि दिमाग में ये क्लियर होना चाहिए कि ये बकरलीप योजना क्या है यार। ठीक है, madhya pradesh का कौन सा जिला लिया था वो सब बढ़िया है, हम पढ़ लेंगे और हमें पता भी चल जाएगा कि madhya pradesh का ये जिला था। बिल्कुल, बकरलीप क्या है? Biodiversity conservation and livelihood improvement project है ना। क्या है ये बकरलीप का फुल फॉर्म अगर बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बकरलीप का अगर पूरा नाम देखें तो क्या आएगा, लिख के बताऊं क्या? बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन, यहां लिख रहा हूं है ना, बायो diversity biodiversity conservation, है ना, biodiversity conservation and livelihood improvement project, and livelihood improvement project, ठीक है। ये बकरलीफ हो गया आपका। यहां पर ये कौन से जिले में है, तो यहां पर बात करें छिंदवाड़ा जिला, ठीक है। बकरलीफ का फुल फॉर्म देखें आप, biodiversity, biodiversity conservation and livelihood improvement project, ये बकरलीफ। इसके अंतर्गत madhya pradesh का सिवनी जिला, अब सिर्फ एक नहीं है, ध्यान रखिएगा, madhya pradesh का सिवनी जिला भी इसके अंतर्गत आता है, madhya pradesh का छिंदवाड़ा जिला भी इसके अंतर्गत आता है। याद रखना, madhya pradesh का जो होशंगाबाद जिला है तीसरे नंबर पर, वो भी इसके अंतर्गत आता है, है ना। अभी नर्मदापुरम नाम हो गया इसका। ये तीन जिले बकरलीफ जो योजना है केंद्र सरकार की, उसके अंतर्गत आते हैं। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न है, <clears throat> madhya pradesh वन विभाग को कितने क्षेत्रीय मंडल में विभाजित किया गया है? madhya pradesh का जो वन विभाग है उसे कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है? अगर बात करें तो 16 टोटल क्षेत्रीय जो डिपार्टमेंट है उसमें डिवाइड किया गया वन विभाग को, ठीक है। और संयुक्त वन विभाग डिपार्टमेंट जो है, संयुक्त जो प्रबंधन है, संयुक्त मैनेजमेंट है, उसको तीन टाइप में मैंने अभी बताया था, तो प्रश्न में बिल्कुल कंफ्यूज मत होना है ना, प्रश्न में कंफ्यूज होने की कतई भी जरूरत आपको नहीं है। तो यहां पर madhya pradesh वन विभाग को कितने वन क्षेत्रीय मंडल में विभाजित किया था, तो संयुक्त रूप से तो प्रबंधन जो काम है वो तीन रूप से, बट यहां पर वन विभाग जो है वो 16 भागों में डिवाइड है। अब वो 16 भाग में आप लोगों को बताता हूं 16 भाग में क्या-क्या चीजें हैं। क्षेत्रीय वन इकाइयों को देखें तो वन व्रत, वन मंडल, उपवन मंडल, वन परीक्षक, उपवन परीक्षक और वन परिसर। अगर देखा जाए तो 16 में दिया डिवाइड किया, जिसमें खंडवा वन व्रत प्रदेश का सबसे बड़ा वन व्रत है, होशंगाबाद वन व्रत प्रदेश का सबसे छोटा वन व्रत जो है वो डिवाइड किया गया। क्लियर। चलो, वन विभाग पर आधारित डॉक्यूमेंट्री फिल्म जिसका नाम स्माइल ऑफ फॉरेस्ट के नाम निर्माता कौन है? अब सबसे पहली चीज तो क्या सच में ये मूवी है, डॉक्यूमेंट्री है? अब <clears throat> madhya pradesh में 2019 में क्या हुआ था कि वन विभाग पर आधारित एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनी थी जिसका नाम है स्माइल ऑफ फॉरेस्ट। क्या नाम है उस उसका डॉक्यूमेंट्री का? स्माइल ऑफ फॉरेस्ट। याद रखना, ये लॉन्स लॉस लॉस एंजिल्स सिनेफेस्ट जो 2019 है उसमें इसको प्रदर्शित किया गया है और इस डॉक्यूमेंट्री फिल्म के जो निर्माता है वो कौन है? शशिधर वेम्पाला। शशिधर वेम्पाला इसके निर्माता कौन है? शशिधर वेम्पाला। 2019 में लॉन्स एंजलिस, है ना। ये जो फिल्म फेयर है यानी कि सिने फेस्ट है, लॉस एंजल्स फिल्म फेस्ट या फिल्म सिने फेस्ट 2019 से उसमें इसे प्रदर्शित किया गया था और शशिधर वेम्पाला इसके निर्माता है। फिल्म का नाम है स्माइल ऑफ फॉरेस्ट। Unacademy पे एमपीपीएससी मास्टर क्लासेस चालू हो चुकी है, क्लास खत्म नहीं हुई। Unacademy पे प्लस बैच स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है, बिल्कुल शानदार तरीके से। प्लस प्रीलिम्स का फुल लेंथ बैच स्टार्ट हुआ है, टेस्ट का अलग अलग सीरीज चालू हुई है। बेचेज में फाउंडेशन कोर्स एमपीपीएससी का मार्च की सात बेचेज, अप्रैल की सात बेचेज, ये सब है। तो देर नहीं करें, जल्दी से रेफरल कोड SJLIVE लगाएं और चार दिन का ऑफर है, बीस प्रतिशत का सीधा फायदा। कितना फायदा? बीस प्रतिशत का सीधा फायदा आपको मिल रहा है, ठीक है। यहां पर टेलीग्राम चैनल पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। madhya pradesh में राज्य वन अभिकरण का गठन कब किया गया? madhya pradesh में राज्य वन विकास अभिकरण यानी कि स्टेट फॉरेस्ट डेवलपमेंट एजेंसी, क्या बोल रहे हैं? स्टेट फॉरेस्ट डेवलपमेंट एजेंसी, इसका निर्माण कब किया गया हमारे madhya pradesh में? यह आपको उत्तर लगाना है जी। क्लास खत्म थोड़ी हुई है क्या यार? क्लास खत्म नहीं हुई है बेटा जी, अभी कहां हुई है। चलो समितियों, अब यहां पर अब अगर बात करें तो इसी के अंतर्गत संयुक्त वन प्रबंध समिति आप जानते हैं, अभी बताया मैंने, है ना। संयुक्त वन प्रबंध जो समिति है उस समिति के अंतर्गत ही क्या हुआ था, सन 2010 की बात है और 19 अप्रैल का वो दिन था, ठीक है। सन 2010 में ये राज्य वन विकास अभिकरण का गठन किया गया। इस अभिकरण का गठन हुआ था। इसमें जितना भी वृक्षारोपण से रिलेटेड काम है, वन को ज्यादा से ज्यादा सुरक्षा प्रदान करना, वनों को सुदृढ़ बनाना, वनों को विकास उनका विकसित करना, जितने भी वन रिक्त जो खाली जगह है ना वन में, वहां पर वृक्षारोपण करना, उनको सुदृढ़ बनाना, मजबूत बनाना, जितने भी बिगड़े हुए वन हैं उन वनों को सुधारना, और सुधारने में क्या जो खाली जगह बच जाती है उसमें वृक्षारोपण करना, उनको सुदृढ़ बनाना, उनको बढ़ाना, उनका डेवलपमेंट करना, ये सारी चीजें यहां पर आती है राज्य वन विकास अधिकरण के अंदर, ठीक है। अगला प्रश्न है, madhya pradesh में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जिसका नाम क्या है? इसरो। क्या नाम है इसका? ISRO, Indian Space Research Organisation के द्वारा किस जिले में राज्य का पहला कार्बन फ्लक्स टावर स्थापित किया गया? बहुत अच्छा प्रश्न है। सबसे पहला कार्बन फ्लक्स टावर कहां पर स्थापित किया? अब ये कार्बन फ्लक्स टावर क्या करते हैं?
जितना भी वायुमंडल है, पारिस्थितिकी है और जो मौसम है, मौसम और पारिस्थितिकी, वायुमंडल और पर्यावरण में जितने भी परिवर्तन होने वाले होंगे, यानी कि पूर्व अनुमान लगाने के लिए या फिर उनका अध्ययन करने के उद्देश्य से सन 2012 में, कब? सन 2012 में क्या किया गया? इसरो के द्वारा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बैतूल जिले का जो ताबड़ी क्षेत्र है, बैतूल जिले का कौन सा क्षेत्र है? ताबड़ी क्षेत्र है। कौन सा क्षेत्र है? ताबड़ी क्षेत्र है। यहां पर इसे स्थापित किया गया और यह madhya pradesh का पहला कार्बन फ्लक्स टावर है, याद रखना। इसके अलावा अब एक और होगा तभी पहला बोल रहे हैं, जी हां एक और है। अगर देखें हम यहां पर तो 2017 में क्या हुआ था? 2017 में जो हमारा जिला है, कौन सा? कान्हा किसली वाला जिला कौन सा है? ये ये बहुत अच्छी चीज है कि कोई भी चीज को इनडायरेक्ट वे में देखो आप तो ज्यादा मजा आएगा। एक और नई चीज, कान्हा किसली madhya pradesh का सबसे बड़ा, सबसे पहला नेशनल पार्क है और पहला टाइगर रिजर्व है, याद रखिएगा। ये कौन से जिले में है? मंडला जिले में है। तो madhya pradesh में 2017 में मंडला जिले का कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में राज्य का दूसरा कार्बन फ्लक्स टावर स्थापित किया गया। कहां किया गया? कान्हा किसली में ही किया गया। जो Kanha Kisli national park tiger reserve बोल सकते हैं, वहां पर दूसरा कार्बन फ्लक्स। तो प्रश्न को घुमाओ थोड़ा सा, एक बार चक्री बनाओ दिमाग में एकदम। एक क्या होता है, आइसक्रीम बनाते हैं ना, तो आइसक्रीम को सिर्फ फ्रीजर में दूध को उबाल के रख दो तो अलग जमता है, फिर उसको फेंट लो तो अलग जमता है, फिर उसको एक और बार फेंट लो तो अलग सॉफ्टनेस आ जाती है। तो यहां पर इस प्रश्न को थोड़ा सा फेंटो। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जिसका मुख्यालय कहां पर है? बेंगलोर में है, याद रखना। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो भारत का अंतरिक्ष एजेंसी है, पहली चीज, जिसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर यानी कि फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1969 में करी गई। स्थापना बेंगलोर में इसका क्या है, मुख्यालय है। इसके द्वारा madhya pradesh का पहला जो कार्बन फ्लक्स है वो पहला कार्बन फ्लक्स स्थापित किया गया। कहां पर किया गया? जो बैतूल जिले का ताबड़ी है, 2012 में किया गया। दूसरा कार्बन फ्लक्स कहां स्थापित हुआ? 2017 में कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान मंडला जिले में स्थापित हुआ, याद रखिएगा। अब ये क्या करता है, कार्बन फ्लक्स टावर का क्या है काम है कि पारिस्थितिकी पर्यावरण से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं उसका अध्ययन करना, ठीक है। चलो 2018 किस जिले में देश का पहला मकड़ी घर स्थापित किए जाने की स्वीकृति मिली थी? तो पहला मकड़ी घर स्थापित करने की स्वीकृति जो है वो 27-28 दिसंबर की बात है 2018 की, देश की पहली मकड़ी यानी कि स्पाइडर इंटरप्रिटेशन सेंटर। क्या बोला? स्पाइडर इंटरप्रिटेशन सेंटर, इसको स्थापित करने की घोषणा हुई थी। कहां पर? जबलपुर जिले में करने की बात करी गई थी। कहां पर? जबलपुर जिले में। चलिए यहां पर देखो Unacademy ऐप पर लाइव क्विज का ऑप्शन नया आया है आपके लिए, प्रैक्टिस क्वेश्चंस का ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल है, सारे ऑप्शन आपके लिए। और दूसरी चीज सबसे महत्वपूर्ण कि करंट अफेयर के लिए जो मैगजीन है वो Subscription लेने के बाद महीने में दो बार आपको मिलेगी, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे आपको, Community को आप ज्वाइन कर लो, उस पे सारे बेनिफिट आपको यहां पर मिलेंगे अलग-अलग तरह के। तो subscribe now to crack MPPSC, और इसके साथ क्या करना, Subscription लेते समय ये कोड यूज कर लेना, 20% का सीधा सीधा डिस्काउंट मिलेगा Unacademy पे किसी भी Subscription के लिए। चलो, madhya pradesh के किस जिले में सबसे कम तेंदू पत्ता के संसाधन है? तो इंदौर में सबसे कम तेंदू पत्ता के संसाधन है। कहां पर है? इंदौर में सबसे कम तेंदू पत्ता के संसाधन आपको यहां मिलेंगे। ठीक है, भारत के किस राज्य में सबसे ज्यादा बंबू उत्पादित क्षेत्र जो है वो अवेलेबल है? बंबू उत्पादित क्षेत्र, बंबू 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 <clears throat> बांस उत्पादक क्षेत्र जो है वो सबसे ज्यादा madhya pradesh में कहां है, कौन से जिले में है, सॉरी किस राज्य में? तो madhya pradesh है ना यार, राज्य राज्य राज्य। किस क्षेत्र में सबसे ज्यादा बांस वन का विस्तार हुआ है? उत्तर पूर्व में, दक्षिण पूर्व में, साउथ में, कहां पर हुआ सबसे ज्यादा? तो सबसे ज्यादा हुआ है दक्षिण पूर्व क्षेत्र में। याद रखना, madhya pradesh का सर्वाधिक बांस वन का जो विस्तार है वो पाया जाता है दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में पाया जाता है। I think मुझे लगता है कि एकदम क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है, जिले में बांस का सरकारी शोरूम स्थापित किया गया है। बस 32 ही क्वेश्चन करेंगे आज की क्लास में, है ना, 32 ही करेंगे। D is the right answer, क्योंकि समय जो है वो होता चला जा रहा है, होता चला जा रहा है, इसलिए शाम को 5 बजे मिलेंगे अब हम let's crack MP exam YouTube channel पर। वैसे 40 प्रश्न में लाया था बट नहीं हो पाए, कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेने का किसी भी प्रकार की। 45 थे, 45 कितने थे? 45 थे, कोई बात नहीं। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, लिंक मिल जाएगी, लेट्स क्रैक एमपी एग्जाम और अभियान टेलीग्राम चैनल, दोनों चैनल है, आप ज्वाइन करें, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। Subscription लेते समय ध्यान रखें, रेफरल कोड क्या यूज करना है, SJLIVE यूज करना है। इससे क्या मिलेगा? 20% डिस्काउंट मिलेगा। और कोर्स में क्या मिलेगा?
Unlimited access India's best educator के साथ, daily interactive live class, PDF, structured course, live mock test, quiz, सब कुछ मिलेगा आपको Subscription अवेल करने में, ठीक है जी हाँ। और वीडियो जो आप देख रहे हैं ये अच्छा लग रहा है, लाइक कर दें, ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें, और अगर किसी भी प्रकार का कंटेंट आपको इनअप्रोप्रिएट लगता है तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी हुई है, बिंदास तरीके से उस वीडियो और उस कंटेंट को रिपोर्ट कर सकते हैं, याद रखिएगा। तो यहां पर सब्सक्राइब करें चैनल को, बेल आइकन प्रेस कर दें और लाइक शेयर तो करना ही है आपको, बेल आइकन प्रेस करने से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। क्लियर जी हाँ। थैंक यू वेरी मच सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद।